तो हें गाईज वेलकम बाट पर दी चानल, होप यो अल लड़ेंगे आप तिने लिफाइंगे, तो गाईज आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जस्टिन बीबर के लाइफस्टाइल के बारे में, अगर आप लोग जस्टिन बीबर के फैन हैं तो इस वीडियो को जस्टिन बीबर का रियल नेम है जस्टिन डिव बीबर और निकनेम है जे बी दबीब, जस्टिन बीबर की डेट अफ बर्थ है 1st मार्च 1994, इनका जनम लंडन में हुआ था, और ये 2022 के हिसाब से जस्टिन बीबर 28 यहर्स के हैं, प्रोफेशन से जस्टिन बीबर एक सिंग Songe Writer है जोषन बात करते हैं, जस्टिन बीबर के फिजिकल अपियरेंस के बारे में, जस्टिन बीबर के हाइच है 5 Pit 9 इन, इनका weight 70 Kilogram, ज़स्टिन बीबर का आई कलर है closelyever україн में प्लिप सिंग से लियाग से जस्टिन बीबर । ने पन्राइच की से अपने स्पूल के पढ़ से जस्टिन भीबर के इंस्टेग्राम अकाउंट पर 261 मिलियन फॉलोवर्स हैं अब चलिए आपको मिलवाते हैं जस्टिन भीबर की फामिली से जस्टिन भीबर के फादर का नेम है जर्मी जाक भीबर जो कि प्रोफेशन से कारपेंटर अड मार्शल आर्टिस्ट हैं जस्टिन भीबर का जोडियक साइन है पाइसेज और इनकी होबीज हैं वेक बोडिंग, प्लेइंग, आइस होकी और सॉकर अब चलिए बात करेंगे जस्टिन भीबर के करियर के बारे में स्कूटर प्राउन जो कि फॉर्मर मार्केटिंग एक्जेक्यूटिव है सोसो डेफ रिकॉर्डिंग के वो जब यूट्यूब पर अलग-अलग सिंगर्स के वीडियो को सर्च कर रहे थे तब उन्होंने गलती से जस्टिन भीबर के एक वीडियो पर क्लिक कर दिया था और उस वीडियो को देखने के पास स्कूटर प्राउन को जस्टिन भीबर काफी जादा पसंद आये थे जिसके बाद वो जस्टिन भीबर के घर उनसे मिलने गए पाकि वो जस्टिन भीबर के पेरेंस से पर्मीशन ले सके उनके साथ काम करने के लिए कूटर ब्राउन का ये ओफर जस्टिन बीबर की मदर को पसंद नहीं आया जिसके वज़े से उन्होंने इस ओफर को रिजेक्ट कर दिया पर जस्टिन की फैमिली के बाकी लोगों ने जस्टिन की मदर को कन्विंस कर लिया था जिसके बाद 13 साल की उम्र में जस्टिन बीबर स्कूटर ब्राउन के साथ एटलांटा गए थे डेमो टेप रिकॉर्डिंग के लिए एटलांटा जाने के एक हफते बाद जस्टिन बीबर उशर के लिए गाना गाने लग गए थे एटलांटा जाने के कुछ समय बाद जस्टन बीबर ने साइन किया था रेमन ब्राउन मीडिया ग्रूप को जो के एक जॉइन्ट वेंचर है ब्राउन एन उशिर के बीच में अटलांटा में कुछ समय काम करने के बाद जस्टन बीबर अपनी मदर कुले के पर्मेनेंटले अटलांटा में शिफ्ट हो गए थे जहां पे वो अपने करियर को ब्रॉण एन वही उशिल के साथ आगे बढ़ा सकें जिसके बाद 2008 में स्कूटर ब्रॉण जस्टन बीबर के मैनेजर बने थे जस्टन बीबर का फर्स सिंगल वन टाइम रिलीज हुआ था रेडियो पर और उस समय जस्टन बीबर रिकॉर्डिंग कर रहे थे अपने डेबियो एल्बम के लिए जस्टन बीबर का ये सौंग कैनेडिन होट 100 के 12 नंबर पर गया था अपने फर्स वीक में और कहा जाता है कि इस सौंग के रिलीज होने के बाद काफी सारे लोगों ने इस सौंग को बहुत ही पसंद किया था और इसके बाद जस्टन बीबर ने काफी सारे पॉपलर सौंग काये हैं जैसे कि से बेबी, ब्यूटी आन बीट, नेवर से नेवर, लव यॉर्सिल्फ, एक्सेक्रा अब बाद इस ये थी कुछ बात है जस्टन बीबर के करियर के बारे में अब चलिए बात करेंगे जस्टन बीबर के फेवरिट तिंक्स के बारे में जस्टन बीबर का फेवरेट फूड है स्पेगटी, बैरी काप्टेन, ट्रॉंच, जस्टन बीबर के फेवरेट अक्टरोस का नेम है जैसिका बेल, जस्टन बीबर के फेवरेट सिंगर्स का नेम है मिशेल जैक्सन, जस्टन टिम्बर लेक, जस्टन बीबर के फेवरेट फिल है Lamborghini Aventador जिसकी कॉस्ट है 6.2 करोर रुपीस, जस्टन बीबर की कार है Audi R8 की कॉस्ट है 2.7 करोर रुपीस, जस्टन बीबर की थर्ड कार है फ्लाट ब्लाक रेंच रोवर जिसकी कॉस्ट है 1.6 करोर रुपीस, at the end बात करेंगे जस्टन बीबर की इंकम और नेट वर्थ के बारे में, यह 2022 के हिसाफ से जस्टन बीबर की नेट वर्थ है 285 मिलिन डॉलर तो गाइस यह थी फेमस सिंगर जस्टन बीबर की लाइस्टाइल वीडियो, if you like this video, don't forget to hit the like button, do subscribe to my channel